हेलो हाई असलाम वालेकूं मैं हूं हूम असीफ फार्म ट्रेक्टर एंडेक्स 23 यूट्यूब चैनल से आज हम बात करेंगे और इकल एपिक्स के ले आउट के मतलिक थोड़ी से तो चलते हैं अपने स्क्रीन की तरफ और लॉग इन होते हैं इसको पहले हम रन कर लेते हैं यह हमने एक फार्म बनाया था तो आज हम इसके कुछ ले आउट के मतलिक बात करेंगे राइट फर्स्ट फार्म पे जाएं आप अब देखें चलें पहले इस से जान से यह बात करता हूं एक युनिविश्टर थीम है अच्छली यह लेआउट को आपके पूरे लेआउट की ओ कालम्स में डिवाइड करके बता रहा है तेक्स इसमें बारा कॉलम है आपके इस लेआउट में राइट ट्वल कॉलम्स इसी के इसाप से अपना लेआउट डिजाइन करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा कॉलम्स है अगर दो, दो में डिवाइड करेंगे तो यह आपकी कॉलम्स कुछ इस तरह के थोड़àng सी इंक्रीज हो जाएंगे चार में डिवाइड करेंगे तो कुछ छे में डिवाइड करेंगे तो कुछ यह तो यह कॉलम की कुछ पॉजिशन्स है इसको मद्दे नजर रखते हैं अपने फार्म को डिजाइन करेंगे राइट अचgyh, यहाँ पे एक प्रापर्टी होती है एड न्यू रोव यह लेकिया, जैसी एड न्यू रोव करेंगे आपी यह जो न्यू रोव अड होरी थी, उसको डिलेट करेंगा और एक ही उसमें आपके रो में दो आटम ले आएगा आप इसको भी add new row खतम कर दें तब देखें अब आपके form का design कुछ इस तरह से हो जाएगा ये तीन item आपके एक ही field में आ गए राइट और अगर उप चार हैं अच्छा एक और बात बतादा चलो इसमें होते हैं regions रीजन के properties होती है अच्छा ये layout की properties है और इसकी appearance की properties है अच्छा layout में हम column अगर इसको हम 2 करते हैं तो ये देखें थोड़ा सा इसने padding दे दी किस column से start करें ये दो number column से start हो रहा है और कहां तक span करें 10 तक तो ये देखें थोड़ी सी इसने left और right की padding दे दी आपको इसको आप save करें ये देखें दो number column से start करें और 10 number column तक ये जाएगा तो आपको नहीं आपको कुछ पैडिंग नजर आएगी अच्छली क्या है यह किस column से start करें तो number column से और कहां तक span करें 10 number column तक अगर आप इसको line in कर दें दें कुछ और इसको one करें तो कुछ पैडिंग्स आपकी कम हो जाएगी राइट अब हम बात करते हैं टेंप्लेट के इसमें एक होती है आप प्रापरटी आपकी इसको यहां से भी आप इसको कोई कैडिट कर सकते हैं इसको यहां से भी आप कोई कैडिट रन टाइम पर कर सकते हैं राइट एक प्रापरटी होती है इसकी अच्छा इस आइटम पी कुछ प्रापरटी होती है जैसे पैकिंग क्वांटिटी है आप चाहरे हैं जो पैकिंग क्वांटिटी की यह लेबल है यह यहां पे नहीं इसके साइड पर आजए जैसे नॉर्मली आता है आपके इस फार फार्म में तो आप इसको करेंगे राइट इसको आप रन करें यह देखें पैकिंग क्वांटिटी जैसे नॉर्मल है वैसे आपके पास आ जाएगी अगर हम सब को ऐसे कर लेते हैं ऑप्शनल इस वन मेरी आपको आप्शनल राइट छी सेलर्ड डियक्टिव इनको भी हम आप्शनल करते हैं आप्शनल तो यह देखें कुछ इस तरह का आपको फाहम नजर आएगा राइट अब अगर हमने को कुई अब यह देखें अब कॉलम हमने क्या डिवाइड किया है एक दो तीन चार यह तीन कॉलम में डिवाइड है देखें बारा कॉलम है एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा कॉलम से यहां भी यह जो कॉलम हमारे डिवाइड है तीन तीन में डिवाइड है यह खुद ही स्ट्रेच कर लेता है अपने हिसाब से यह खुद ही उस फॉर्म पर रेंडर कर लेगा राइट यह कुछ कॉलम की डेफिनिशन थी अच्छा इसको आप रन टाइम पर भी कस्टुमाइज कर सकते हैं कुई करें आप पूरे रेजन को कस्टुमाइज करना है क्लिक करें इने ची कुछ ऑप्शन्स है रिमूव बॉडि पैडिंग आप पैडिंग रिमूव करना चाहते नहीं जाते हैं यह देखें कुछ शाते हैं यह इसको आर्ट हों के रखने आर्ट हो बेटर है हेडर्ड विजिवल है यह नहीं है हिटेन करते हैं लाका है है और यह आपका यह कलरर है कलर चेहिक देगा है राइट हैडर आपको अनी तो यह कुछ स्टायल है इस्टेक्ट में आगया आपके एन्मिस में रिमूव बॉर्डर कर दें आप इनके इसको डिफार्ड रखें और भी कुछ चीज़ें अलाइम्मेंट आप लेबल की पोजिशन चेंज कर सकते हैं तो अब इस सब इसको चेंज कर सकते हैं रन टाइम पर भी कुछ इंटरनेट में डिले हो रहा है तो इस तरह का कुछ फार्म नजर आएगा अचा इसको डिफ्ट को हम लिस्टाफ वैलिवे बना लेते हैं यह इसको चैक बॉक्स बना लेते लिस्टाफ वैलीव नहीं चेक बॉक्स आपका डिएक्टिव है है इसको आप करें चेक बॉक्स इसकी वैलिज होती है एक डिफाल्ट में इस्ट्रेटिक इसको आप वाई कर दें ओगे करें सेव करें आप इसको रन करें यह देखें यह आपका चेक बॉक्स बन गया राइट अप्लाइचेंज इस एक्टिव और डिएक्टिव के लिए आपके लिए यह हो जाएगा राइट तो यह कुछ ले आउट के मुतलिक था तो आपको कॉलम की पोजिशन बताना थी जो बहुत इंपॉर्टन थी यह आप में बारा कॉलम होते हैं इसी के गेंस आप अपने पूरे पेज को डिजाइन करते हैं और इसकी अगर आप एडरो खतम करेंगे इस तार्ड निव रो यह कॉलम है जाएगा इसकी आप खतम करें इस तार्ड निव रो और यह यह एक कॉलम हॉन्य आएगा और ये कुछ डिजाइन्स हैं इतने प्रोफेशनली दो नहीं हैं अगर फिर भी एडवांस सीरीज में हम इसको प्रोफेशनली डिजाइन करना सीखेंगे इन्शाला हमें जल्दी अप्लोड करूँगा अपने लेक्शर्स थोर से इंट्रोड़क्शन था आपको लियाउट से एपक्स के लियाउट से के मतलिक तो बाकी मज़ीद चीज़ें आप कुछ एक्सप्लोर करें या कमिंट्स करें मेरे चैनल पर तो उन चीज़ों पर हम डिसकस करेंगे तो ये आज का लेक्शर्स यहीं कम्प्लीट होता है प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें ओके जी अलाफिस